ऐसे शब्द जो कि एक दूसरे के विपरीत अर्थ देते हैं, विलोम शब्द कहलाते हैं। और आज हम मित्र का विलोम शब्द के बारे में बड़ी ही विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को पूरा देखें ताकि मित्र का विलोम शब्द पूरी तरह से समझ में आ जाए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि मित्र का विलोम शब्द क्या होता है। दोस्तों, मित्र का विलोम शब्द शत्रु होता है। मित्र का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। मित्र का मतलब जो मुसीबत के अंदर हमारी सहायता करता हो या जिसकी मुसीबत में मदद करते हो। आपने भी अनेक मित्र बना रखे होंगे। खैर, मित्रता करना अच्छी बात है, लेकिन सही मित्रता की पहचान बहुत ही कम लोगों से होती है। और यदि आप एक सही मित्र नहीं चुनते हैं तो वह आपके लिए आपके दुश्मन से भी घातक होता है, क्योंकि आप अपने दुश्मन से हमेशा सतर्क रहते हैं। शत्रु का मतलब क्या होता है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, मित्र का विलोम शब्द अमित्र होता है, जिसका मतलब होता है जो आपका मित्र नहीं है, जो शत्रु भी हो सकता है या फिर आपसे उसका कोई कनेक्शन भी नहीं है, वह भी अमित्र है। खैर, बात करते हैं शत्रु की। तो शत्रु शब्द आते ही आपको अपने सारे शत्रु याद आ जाते हैं। शत्रु का मतलब वह इंसान जो आपका बुरा चाहता है, वह शत्रु ही है। इस तरह से मित्र का विलोम शब्द शत्रु होता है, जो कि हमने जान लिया है। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा बताना न भूलें। इसके साथ ही ऐसे ही विलोम शब्द जानने के लिए चैनल के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना न भूलें।